दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जो चंदेरी युद्ध हुआ था 1528 में, उसके बारे में चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं फिर। ऐसा है, जो चंदेरी जगह है, मध्य प्रदेश में है, वहां पे बाबर और मेदिनी राय के बीच में युद्ध हुआ था। अगर ऐसे में देखा जाए, चंदेरी का युद्ध 20 जनवरी 1528 में हुआ था, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। दूसरा चीज है, किसके किसके बीच में हुआ था और क्यों ये युद्ध हुआ था। देखिए, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको समझाना चाहूंगा। बाबर जब भारत आए, भारत कब आए? 1526 में आए। जब आए तो क्या किए? पहला पानीपत युद्ध, जो पानीपत हरियाणा में है, वहां पर युद्ध किए थे, लड़ाई किए थे। किसके साथ? इब्राहिम लोदी के साथ। इब्राहिम लोदी कौन था? जो दिल्ली सल्तनत है उसका जो लास्ट रूलर था वो कौन थे? इब्राहिम लोदी था। और इब्राहिम लोदी के साथ बाबर आके युद्ध किया। तो युद्ध करने के बाद क्या हुआ? बाबर जीत गए। जीतने के वजह क्या था? क्योंकि वो गन पाउडर, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी उसी जमाने का यूज करके हरा दिया किसको? इब्राहिम लोदी को। और इब्राहिम लोदी भाग के चला गया वो। और फिर बाबर ने क्या किया? भारत में मुगल साम्राज्य का जो फाउंडेशन है, स्थापना की। 1526 की बात हो गया पानीपत की। अभी एक साल के बाद 1527 में खनवा में एक युद्ध हुआ। खनवा में क्या युद्ध हुआ मैं बता देता हूँ। 1527 में राणा संग जो था, राणा संग जो था मेवाड़ का राजा, मेवाड़ का राजा था राजस्थान का, हाँ, वहां पे युद्ध हुआ। किसके साथ? फिर वही बाबर के साथ। और बाबर ने फिर हरा दिया राणा संग को। 1527 के हो गया। फिर क्या है, उसी दौरान 1527 में चंदेरी आ गए कौन? मेदिनी राय। चंदेरी कौन आ गए थे? चंदेरी किले पे आ गए थे मेदिनी राय। और जब मेदिनी राय आ गए थे, वो चाहते थे कि मतलब हमारे जो साम्राज्य है उसको कोई छीन ना पाए। तब क्या हुआ, जो बाबर का जो एक्सपीरियंस था, बाबर का जो मोटिव था, युद्ध करके यहाँ मजबूत स्थिति पैदा करे, मतलब मुगल साम्राज्य को, साम्राज्य जो था उसको और बड़ा करे, ये जो मनोभाव था, माइंड सेटअप था, वो क्या सोचे बाबर, क्या सोचे कि युद्ध करेंगे। फिर मेदिनी राय जो था उसके साथ युद्ध हो गया। और कब हुआ? 20 मार्च, 20 मार्च 1528 में युद्ध हुआ। और इस युद्ध में बाबर ने जीत गए।
और जो मेदिनी राय थे वो हार गए। और जीतने के बाद बाबर क्या किए मैं बता देता हूँ। बाबर पूरी तरह से जो चंदेरी का किला था और भी कई सारे किले थे, सब अपने मुगल साम्राज्य में, मुगल एम्पायर में क्या किया वो मतलब मिला दिए, ठीक है। और वहां पे मेदिनी राय क्या किए, वो तो हार गए। उसके बाद क्या हुआ मैं बताता हूँ। वहां पे जो रानियां थे, जो औरत लोग थे, वो डर के मारे, मतलब डर गए वो, फिर जुहार करने लगे। जुहार क्या है बता देता हूँ। जो जुहार होता है ये होता है जैसे मान लीजिए किसी हस्बैंड का डेथ हो जाता है या कोई राजा का डेथ हो जाता है, जो जितने रानी होते हैं, जो क्वींस होते हैं, वो अपने आप को असुरक्षित महसूस करते हैं और आग के हवाले कर देते हैं, मतलब आग में जंप कर देते हैं। ये मान लीजिए अपने को बचाने की कोशिश ना करके मतलब मरने तक चले जाते हैं, कूद लेते हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखना है, जुहार का मतलब वही होता है। तो ये था आपका जो चंदेरी का युद्ध। मैं समझता हूं चंदेरी कहाँ पे, मध्य प्रदेश में, याद रखना। मैं समझता हूं कि आपको ये चीज जो चंदेरी का युद्ध है क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट होता है तो मुझे आप संपर्क कर सकते हैं। Wish you happy learning. Thank you for watching Bikash Academy.